Hello students, real analysis के थर्ड यूनिट के फोर्टीनथ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग limit point के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन limit point के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हमें deleted neighbourhood of a point के बारे में जानना पड़ेगा। मैंने आपको नेबरहुड के बारे में पढ़ाया था, लेकिन हमें पढ़ना पड़ेगा डिलीटेड नेबरहुड, ठीक है। देखिएगा, मैंने आपको नेबरहुड के बारे में क्या बताया था कि मान लीजिए आपके पास कोई एक पॉइंट है एक्स, ठीक है, और कोई एक ऐसा सेट है जो एक्स को अपने अंदर कंटेन किए हुए है, मतलब कोई इस तरह का एक सेट है एस, तो आप इस एस को एक्स का नेबरहुड तब कहते हैं जब आपको एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल जाए ए कॉमा बी जो अपने अंदर एक्स को तो रखे और साथ में ये पूरा का पूरा इंटरवल एस के अंदर मौजूद होना चाहिए, तब आप कहते हैं कि ये जो एस है वो एक नेबरहुड है, ठीक है। कब कहते थे एस एक नेबरहुड है? जब एस के अंदर एक्स हो और एस के पास एक ऐसा ओपन इंटरवल हो जो अप-, अपने अंदर एक्स को रखे और ये ओपन इंटरवल पूरा का पूरा एस के अंदर आना चाहिए, ठीक है। तो मैं पहले नेबरहुड का डेफिनेशन लिख दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि डिलीटेड नेबरहुड का कॉन्सेप्ट वहीं से आया है निकल के। तो मैं लिख रहा हूँ let x belongs to R, a set S is called, a set S is called a neighborhood of X if there exists a open interval, if there exists a open interval a comma b such that x belongs to a comma b subset of S, ठीक है। समझिएगा, मान लीजिए कोई एक पॉइंट है x है, ठीक है, और एक सेट S है, तो ये जो सेट है वो x का नेबरहुड तब कहलाएगा, ये जो सेट है वो x का नेबरहुड तब कहलाएगा जब इस सेट के अंदर एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल जाए जो अपने अंदर x को रखे ही, साथ में ये पूरा का पूरा इंटरवल s के अंदर मौजूद होना चाहिए, ठीक है। मतलब ये क्राइटेरिया होल्ड हो तब हम लोग कहते हैं कि ये जो s है ना वो नेबरहुड है, लेकिन हमें डिलीटेड नेबरहुड के बारे में जानना है। तो अगर s नेबरहुड है ना तो s माइनस एक्स, इसी को हम लोग डिलीटेड नेबरहुड कहते हैं। Is called, is called deleted, is called deleted neighbourhood of x। मतलब अगर ये s जो है वो नेबरहुड है, इस s में से इस x को हटा लीजिए तो जो सेट मिलेगा वो डिलीटेड नेबरहुड होगा x का।
मतलब एक्स पॉइंट को डिलीट कर दीजिए नेबरहुड में से, नेबरहुड में से एक्स को डिलीट कर दीजिए यानी हटा दीजिए, तो एस माइनस एक्स जो होगा वो डिलीटेड नेबरहुड होगा, ठीक है। तो और कुछ नहीं, यही होता है डिलीटेड नेबरहुड। नेबरहुड में से एक्स को हटा दीजिए, डिलीटेड नेबरहुड होता है। मैंने आपको कई वीडियोस में बताया है कि अगर आपके पास कोई एक एक्स रियल नंबर है और कोई एक epsilon है जो कि जीरो से बड़ा है, एक्स में अगर epsilon घटा दें और एक्स में epsilon जोड़ दें तो ये जो सेट मिलता है उसे हम लोग epsilon नेबरहुड ऑफ एक्स कहते हैं। Epsilon नेबरहुड ऑफ एक्स, मैंने आपको बताई बात। कोई आपके पास एक नंबर है और एक आपके पास कोई एक ऐसा नंबर है जो कि जीरो से बड़ा है, तो एक्स में epsilon को घटा दीजिए और एक बार जोड़ दीजिए, आपको एक ओपन इंटरवल मिलेगा। ये ओपन इंटरवल जो है ना वो नेबरहुड कहलाता है एक्स का, और ये जो ओपन इंटरवल है ये अपने अंदर एक्स को तो रखेगा ही, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। आप ही सोचिए ये इंटरवल, ये जो नेबरहुड है वो दिखता किस तरह से होगा, सोचिए। यहाँ पे ऐसे रियल लाइन है, यहाँ पे एक्स है, आपने एक्स में से epsilon घटाया और आपने एक्स में से epsilon जोड़ दिया, आपको जो सेट मिला इसी को ही आप लोग क्या कह रहे हैं, इसी को ही आप लोग कह रहे हैं कि ये है epsilon नेबरहुड। लेकिन मुझे epsilon डिलीटेड नेबरहुड निकालना है ना, हमें डिलीटेड नेबरहुड चाहिए, तो डिलीटेड नेबरहुड कैसे निकालेंगे, x minus epsilon, x plus epsilon में epsilon एक्स, एक्स को हटा देंगे। इस इंटरवल में जिसके अंदर एक्स प्रेजेंट है, देखिए एक्स प्रेजेंट है ना, इस इंटरवल में, इस इंटरवल में एक्स को हटा दें, यानी इस पॉइंट को हटा दें, तो जो सेट मिलेगा उसे हम लोग डिलीटेड नेबरहुड कहते हैं। तो हम लोग इसे कहेंगे, इसे हम लोग कहेंगे deleted, deleted epsilon neighbourhood of x, deleted epsilon neighbourhood x, ठीक है। मतलब नेबरहुड में से सिंपली एक्स को हटा देना है, जो आपको सेट मिलेगा उसे आप डिलीटेड नेबरहुड कहेंगे, ठीक है। और कोई भी डिफरेंस नहीं है नेबरहुड और डिलीटेड नेबरहुड में, सेम टू सेम है। अब हम लोग जानेंगे इंटीरियर सॉरी limit point के बारे में। लेकिन limit point को अगर आपको समझना है तो मैंने इससे पहले जितनी भी चीज़ें बताई हैं, खासकर आर्किमीडियन प्रॉपर्टी, आर्किमीडियन प्रॉपर्टी के कुछ डिडक्शंस है ना, मैंने open set, interior point, इन सब के बारे में भी डिस्कस किया है, ओपन इंटरवल के बारे में डिस्कस किया है, तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, तभी आपको limit point का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने वो पुराने वीडियोस देखे होंगे जिसमें मैंने आपको आर्किमीडियन प्रॉपर्टी, open sets और interior point, नेबरहुड, उनसे रिलेटेड थ्योरम्स, ये सब जो मैंने कराए हैं उनको आपने देखा होगा, ठीक है। तभी आपको आज का वीडियो भी समझ में आएगा, जो कि अब एक्चुअल में स्टार्ट होने जा रहा है। हमें पढ़ना है limit point के बारे में। पहले डेफिनेशन देखेंगे क्या होता है। डेफिनेशन ये है, सपोज करिए let S be a subset of R, S कोई एक सबसेट है रियल नंबर का, ठीक है। A point, a point P, a point P belongings to R is called is called limit point of S, is called limit point of S if every if every deleted if every deleted neighborhood of P contains contains points of contains points of S। ठीक है, समझिएगा क्या कह रहा है ये डेफिनेशन। मान लीजिए कोई सेट है आपके पास S और कोई एक नंबर है P। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि ये जो P है ना वो S के अंदर ही हो, P S के बाहर भी हो सकता है, S के अंदर भी हो सकता है। ठीक है, मतलब P जो है वो S के अंदर आ सकता है, P S के बाहर भी रह सकता है। तो ये जो P है वो सेट का limit point तब कहलाता है जब P का कोई भी नेबरहुड, कोई भी डिलीटेड नेबरहुड, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, P का कोई भी डिलीटेड नेबरहुड S के मेंबर्स को अपने अंदर रखना चाहिए। मतलब S के कुछ मेंबर P के जितने भी नेबरहुड हैं उनके अंदर आने चाहिए। समझिएगा, मान लीजिए आपके पास ये एक सेट है S, ठीक है, और यहाँ पे कहीं बाहर P है, तो P के पास कई सारे नेबरहुड होंगे। ये एक नेबरहुड हो सकता है, ये एक नेबरहुड हो सकता है, ये एक नेबरहुड हो सकता है, कोई भी नेबरहुड हो सकता है। लेकिन जितने भी नेबरहुड हैं, जितने भी नेबरहुड हैं डिलीटेड नेबरहुड, जितने भी डिलीटेड नेबरहुड हैं वो सब के सब एस के कुछ मेंबर्स अपने अंदर रखने चाहिए। ये नेबरहुड है ना, देखिए एस के कुछ मेंबर अपने अंदर रखा हुआ है, ये जो मेंबर्स हैं वो देखिए नेबरहुड के अंदर आ रहे हैं। सिमिलरली ये भी नेबरहुड है, देखिए ये वाला, ये भी नेबरहुड है, तो ये सेट के कुछ मेंबर्स को अपने अंदर रखे हुए हैं। तो पी पॉइंट के जितने भी डिलीटेड नेबरहुड हैं, डिलीटेड नेबरहुड मतलब नेबरहुड में पी नहीं है, डिलीटेड नेबरहुड मतलब क्या, पी के पी नहीं है नेबरहुड के अंदर, ठीक है, अभी मैंने बताया डिलीटेड नेबरहुड का मतलब। तो जितने भी डिलीटेड नेबरहुड हैं पी के, उनके अंदर एस के कुछ मेंबर्स आने चाहिए, ठीक है, तब हम लोग कहते हैं कि ये जो पी है ना वो limit point है एस का, ठीक है। एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन पहले एक कंडीशन और नोट कर लीजिए। मैं ऐसे कह सकता हूँ क्या कि मान लीजिए if if N P is neighbourhood of P, if N P is neighbourhood of P imply करेगा N P minus P is deleted neighbourhood of P, deleted deleted neighbourhood of P, ठीक। मतलब अगर P के पास कोई एक नेबरहुड है जिसको मैंने एन पी नाम दिया है, तो एन पी में से P हटा देंगे तो वो डिलीटेड नेबरहुड होगा। और मैंने क्या बताया है कि P अगर limit point कहलाना चाहता है तो इस डिलीटेड नेबरहुड में S के कुछ मेंबर्स आने चाहिए। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि अगर मैं डिलीटेड नेबरहुड का इंटरसेक्शन कराऊं S के साथ तो वो नॉन एम्प्टी मिलना चाहिए। मतलब इस वाले डिलीटेड नेबरहुड में S के कुछ मेंबर्स होने चाहिए, यानी इंटरसेक्शन कराने पे एम्प्टी नहीं आना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ठीक है, इसको ज़रूर याद रखिएगा। और ये कोई सा भी नेबरहुड हो सकता है पी का, पी का कोई भी नेबरहुड, उसका डिलीटेड नेबरहुड निकालिए, डिलीटेड नेबरहुड का इंटरसेक्शन सेट के मेंबर के साथ कराइए। अगर नॉन एम्प्टी आया तो हम लोग कहेंगे कि पी जो है वो limit point है, लेकिन ये सारे नेबरहुड के लिए होना चाहिए, सारे नेबरहुड। ठीक है, चलिए इसके examples को देखते हैं, एग्जाम्पल से ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे पहला एग्जाम्पल ले रहा हूँ, लेट से मैं ले रहा हूँ s equals to s equals to one, one by two, one by three, dot dot dot, ठीक है, zero, sorry dot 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 ऐसे आगे बढ़ता चला जाएगा। इस सेट के अंदर ज़ीरो नहीं आएगा, आप चेक कर सकते हैं। इस सेट के अंदर वन बाई एन आएगा, one by n plus one आएगा, कभी ज़ीरो नहीं आएगा इस सेट के अंदर। ठीक है, तो आ, हमें चेक करना है कि इस सेट का ज़ीरो जो है वो limit point होगा कि नहीं। देखते हैं इस सेट का ज़ीरो जो है वो limit point होगा कि नहीं। बाकी पॉइंट्स भी चेक करेंगे कि बाकी पॉइंट्स limit point होंगे कि नहीं। ठीक है, पहले चेक करेंगे कि इस सेट के पास ज़ीरो जो है वो limit point होगा कि नहीं होगा। ठीक है, we want check, we want to check zero is limit point of S और not. Check zero is limit point of, limit point of S और नॉट. ठीक है, समझिएगा, हमें चेक करना है इस सेट के पास ज़ीरो limit point होगा कि नहीं होगा, मतलब ज़ीरो जो है वो इस सेट का limit point होगा कि नहीं होगा, ये हमें चेक करना है। ठीक है, कैसे चेक करेंगे? मैं ज़ीरो का कोई भी नेबरहुड ले सकता हूँ और अगर ज़ीरो का कोई भी नेबरहुड इस एस के साथ नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन देगा तो हम लोग कहेंगे कि ज़ीरो जो है वो limit point है। ठीक है, डिलीटेड नेबरहुड ऑब्वियस सी बात है, तो मैं लिखूंगा let, let N of zero is neighbourhood of zero, N of zero is neighbourhood of zero. मैंने मान लिया कि इस ज़ीरो के पास कोई भी एक आर्बिट्रेरी नेबरहुड है। ठीक है, और आगे लिख दीजिएगा आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी मतलब होता है कोई सा भी नेबरहुड। मैंने ज़ीरो का कोई सा भी नेबरहुड ले लिया और एन ज़ीरो में से ज़ीरो हटा देंगे तो ये डिलीटेड नेबरहुड हो जाएगा। This is deleted neighbourhood, deleted neighbourhood. ठीक है, अब हमें ये चेक करना पड़ेगा कि मैं ये जो नेबरहुड ले रहा हूँ डिलीटेड नेबरहुड, ये एस के साथ नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन देगा कि नहीं देगा। तो अभी हमने देखा है ना कि एन ऑफ ज़ीरो जो है वो नेबरहुड था, N of zero is neighbourhood of zero. तो ये जो एन ज़ीरो है वो कब ज़ीरो का नेबरहुड कहलाएगा? जब इस एन ज़ीरो के पास एक ऐसा ओपन इंटरवल मिले जो ज़ीरो को कंटेन करे और वो ओपन इंटरवल एन ज़ीरो के अंदर हो। ठीक है, तो अगर एन ज़ीरो नेबरहुड है इसका मतलब there exist a open interval, there exist a open interval a comma b, there exist a comma b open interval such that, such that This open interval zero belongs to a comma b और ए कॉमा बी जो है वो एन ऑफ ज़ीरो के अंदर होना चाहिए, ठीक है। बात समझिएगा मेरी, ये एन ऑफ ज़ीरो जो है वो नेबरहुड है ज़ीरो का, अभी हमने माना था, ठीक है। तो अगर ये नेबरहुड है मतलब एक ऐसा ओपन इंटरवल मिलेगा जो कि एन ऑफ ज़ीरो के अंदर कंटेन होगा और ये ओपन इंटरवल है ज़ीरो को अपने अंदर कंटेन करेगा। समझिएगा आप ध्यान से, ये है आपका रियल लाइन, यहाँ पे ज़ीरो है और मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो ओपन इंटरवल है वो ज़ीरो को अपने अंदर रखे हुए है। तो ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब ए जो है वो ज़ीरो के पहले हो और बी जो है वो ज़ीरो के बाद में हो। तो यहाँ से मैं क्लियरली कह सकता हूँ कि बी जो है ज़ीरो से बड़ा होगा, बी इधर आएगा तभी तो ज़ीरो के अंदर अपने रखेगा, तो बी ज़ीरो से बड़ा होगा। अब समझिएगा, अगर बी ज़ीरो से बड़ा है, आपने आर्किमीडियन प्रॉपर्टी पढ़ी है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ आर्किमीडियन प्रॉपर्टी। आर्किमीडियन प्रॉपर्टी क्या कहती थी कि कोई भी epsilon अगर ज़ीरो से बड़ा है उस केस में आपको एक ऐसा नेचुरल नंबर मिलता है कि वन बाई एम करने पर वो epsilon से छोटा हो जाता है। तो अगर बी ज़ीरो से बड़ा है तो there exist a natural number m, there exist a natural number m such that such that one by m is less than b. अगर बी ज़ीरो से बड़ा है उस केस में एक ऐसा नेचुरल नंबर मिलेगा जो कि क्या होगा, वन बाई एम जो है बी से छोटा हो जाएगा। अब समझिएगा, वन बाई एम जो है वो बी से छोटा है, मतलब यहाँ कहीं वन बाई एम आएगा, ठीक है। आपने पढ़ा होगा ये ज़ीरो से बड़ा भी होता है, ठीक है, ज़ीरो से बड़ा भी होता है, आपने पढ़ा होगा। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे कहीं वन बाई एम आएगा, यहाँ पे कहीं वन बाई एम आएगा। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ क्या कि one by m belongs to this interval a comma b. अगर वन बाई एम बी से पहले है मतलब वो वन बाई एम जो है वो ए कॉमा बी इंटरवल के अंदर होगा ही। अब देखिएगा क्या होने वाला है। हमने अभी देखा था कि ए कॉमा बी जो है वो सबसेट है एन ज़ीरो का, मतलब इस सेट के हर एक मेंबर एन ऑफ ज़ीरो के अंदर प्रेजेंट है। तो वन बाई एम अगर इस इंटरवल के अंदर है तो वन बाई एम जो है वो एन ज़ीरो के अंदर भी कंटेन होगा। यहाँ से मैं ये भी लिख सकता हूँ this imply one by m belongs to N of zero, ठीक है। यहाँ से मैं ये कह सकता हूँ क्या कि one by m belongs to N of zero minus zero. ये नेबरहुड था ज़ीरो का, ये डिलीटेड नेबरहुड है ज़ीरो का। तो अगर आप ही सोचिए नेबरहुड के अंदर वन बाई एम है तो डिलीटेड नेबरहुड के अंदर भी तो वन बाई एम होगा, क्योंकि इस नेबरहुड में से आपने ज़ीरो ही तो बस हटाया, बाकी एलिमेंट तो हैं ही। तो वन बाई एम अगर एन ज़ीरो के अंदर था तो इसके अंदर भी तो होगा, क्योंकि आपने इसमें से बस ज़ीरो हटाया है। तो वन बाई एम जो है वो इसके अंदर है, ठीक है। मैं ये कह सकता हूँ क्या कि वन बाई एम जो है वो एक्चुअली में सेट के अंदर भी होगा। सेट हमारा क्या था, इसको मिटा दें हम, हमारा जो सेट था वो था one comma one by two comma one by three dot dot dot, इस तरह के एलिमेंट्स थे इसके अंदर।
तो वन बाई एम जो है वो इस सेट के अंदर होगा ही, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि इस सेट में one by natural number type के एलिमेंट आ रहा है। तो मैंने वही लिखा है कि वन बाई एम जो है वो सेट के अंदर है। अब देखिएगा ये वाला एलिमेंट इसके अंदर भी है, ये वाला एलिमेंट इसके अंदर भी है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होगा कि N of zero minus zero intersection S is non empty. अरे भाई ये वाला जो एलिमेंट है वो एस के अंदर भी है, ये वाला एलिमेंट जो है इसके अंदर भी है, तो दोनों का इंटरसेक्शन तो नॉन एम्प्टी ही होगा ना, ऑब्वियस सी बात है। और ये जो था वो तो रैंडम नेबरहुड था, कोई सा भी नेबरहुड था। देखिए मैंने पिछले स्लाइड में माना है, इस वाले स्लाइड में माना है कि ये जो एन ऑफ ज़ीरो है वो आर्बिट्रेरी नेबरहुड है। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि ज़ीरो का कोई सा भी डिलीटेड नेबरहुड उसका इंटरसेक्शन अगर एस के साथ करा रहे हैं तो वो नॉन एम्प्टी मिल रहा है, इसका मतलब ज़ीरो limit point है। This implies zero is limit point. ठीक है, मुझे मालूम है कई टीचर सीधे बोल देते हैं कि आ, इस सेट के पास ज़ीरो limit point है, मैं भी बोल सकता था। कई लोग ऐसे बोलेंगे कि देखिए one by two one by three धीरे धीरे घटते घटते ज़ीरो तक पहुँचेगा तो ज़ीरो limit point होगा, लेकिन ऐसे गैस करना सही नहीं होता, ठीक है। एग्जामिनेशन में काम चल जाएगा उस तरह से, ठीक है, लेकिन ये उसके पीछे लॉजिक है, लॉजिक ज़रूर पढ़ना होता है, कम से कम एक बार जब पढ़ेंगे तो ठीक ही रहेगा। तो ज़ीरो जो है वो इस सेट का limit point है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा कैसे है। अब चेक करते हैं कि ये तो ज़ीरो जो है इस सेट के अंदर था नहीं, अब चेक करना है कि ये सब limit point होंगे कि नहीं। मैं चेक करना चाहता हूँ ये वन जो है वो इस सेट का limit point होगा कि नहीं होगा। चलिए चेक करते हैं। तो ये नोट कर लीजिएगा, मैं मिटाने जा रहा हूँ। तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि इस सेट के पास एक limit point है, वो है ज़ीरो, ठीक है। Zero is limit point, limit point of, limit point of S. कुछ लोगों ने ये लॉजिक लगाया होगा कि वन बाई एन जो है वो ज़ीरो पे टेंड करेगा जब एन इन्फिनिटी पे जाएगा, तो इसलिए ज़ीरो जो होगा वो इस सेट का limit point होगा। तो ये लॉजिक कुछ हद तक सही है, लेकिन हर केस में ये लॉजिक काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए limit point का जो डेफिनेशन है उसको यूज़ करके भी लिमिट निकालना आना चाहिए, ठीक है। limit point निकालना आना चाहिए using the definition of the limit point, ठीक है। तो इतना अभी तक फ़िलहाल पता चला है कि इस सेट के पास एक limit point है, वो है ज़ीरो, और ज़ीरो जो है वो इस सेट के अंदर है नहीं, ठीक है। तो मतलब ऐसे भी पॉइंट हो सकते हैं जो कि limit point हो जाएं जो सेट के बाहर हो। मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए ये सेट है एस, तो हो सकता है कि सेट के बाहर कोई एक ऐसा एलिमेंट हो जो सेट के आ, सेट का limit point बन जाए, ठीक है। सेट के अंदर के एलिमेंट्स भी limit point बन सकते हैं और नहीं भी बन सकते हैं, और सेट के बाहर जो पॉइंट्स हैं वो भी limit points हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। क्या इस सेट के पास और कोई limit point होगा? मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या वन जो है वो इस सेट का limit point बनेगा? देखिएगा, मैंने आपको पढ़ाया है कि अगर आप कोई सा भी एक्स एक्स ले लें, रियल नंबर, एक्स में epsilon घटाएं और एक्स में epsilon जोड़ें, तो ये जो होता है वो नेबरहुड होता है, नेबरहुड होता है एक्स का, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बताई है। अब देखिएगा बहुत ध्यान से, बहुत ही ध्यान से एक चीज़ देखिएगा। मैं चेक करने जा रहा हूँ कि ये जो वन है क्या वो इस सेट का limit point है। देखिएगा मैं यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पे ज़ीरो होगा, यहाँ पे वन होगा, ठीक है, यहाँ पे वन बाई टू होगा, यहाँ पे वन बाई थ्री होगा, यहाँ पे वन बाई फोर होगा, ठीक है, वन बाई फोर, यहाँ पे वन बाई फाइव होगा, ठीक है। समझिएगा ये जो मैं जो एरिया सेड कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए, ये जो गैप है ये सब सेट के मेंबर्स नहीं है, ये सब सेट के मेंबर्स नहीं है। सेट के मेंबर्स जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ ये, सॉरी ये ज़ीरो नहीं है, ये वन बाई फाइव है, ये वन बाई फोर है, ये वन बाई थ्री है, ये वन बाई टू है और ये वन है। ये सिंगल पॉइंट्स जो हैं, सिंगल पॉइंट्स जो हैं वो इस सेट के मेंबर हैं। वन बाई सिक्स भी आएगा, ऑब्वियस सी बात है यहाँ कहीं, तो वो तो लिख नहीं पाऊँगा ना मैं, जगह कम है तो। कहना मतलब ये जैसे जैसे आप ये आगे बढ़ते चले जाएंगे जो पॉइंट्स हैं वो जीरो की तरफ चलते चले जाएंगे, है ना, इसीलिए ज़ीरो limit point भी बन रहा है। आ, उसका मैंने प्रूफ दिया अभी अभी। मैं ये चेक करना चाहता हूँ क्या ये वन जो है वो इस सेट का limit point होगा। मुझे वन का एक ऐसा नेबरहुड खोजना पड़ेगा जिसका डिलीटेड नेबरहुड एस के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन दे। वन का एक नेबरहुड मैं बताऊँ, वन माइनस epsilon और वन प्लस epsilon. अब मैं ये epsilon इस तरह से लूँगा ना कि वो वन बाई टू से पहले ही आ जाए। जब मैं वन माइनस epsilon करूँगा तो वन बाई टू से यहीं पहले ही आ जाए, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि ये इंटरवल यहाँ पे कहीं आ जाए। मैं इस तरह से epsilon चूज़ करूँगा, बहुत ही छोटा epsilon चूज़ कर लूँगा, ठीक है। बहुत ही छोटी वैल्यू अगर मैं epsilon के ले लूँ तो वन माइनस epsilon करने पर वो वन बाई टू से दूर ही रहेगा, यहाँ तक ही रहेगा, और वन प्लस epsilon यहाँ तक रहेगा। और ये जो सेट है वो एक open set है या कहें नेबरहुड है। ये जो हमें सेट मिल रहा है जिसको मैं सेट कर रहा हूँ, ये एक नेबरहुड है वन का, ये नेबरहुड है किसका, वन का, ठीक है। अभी मैंने बताया था कि किसी नंबर में epsilon घटा दीजिए, किसी नंबर में epsilon जोड़ दीजिए तो नेबरहुड होता है। तो यहाँ पे मैंने वन में epsilon घटाया, वन में epsilon जोड़ा, तो ये नेबरहुड होगा वन का। लेकिन हमें डिलीटेड नेबरहुड से मतलब होता है, तो डिलीटेड नेबरहुड मतलब क्या हो गया कि इस सेट में से आपने वन हटा लिया है, यही हो गया डिलीटेड नेबरहुड। तो मैं लिखूँगा डिलीटेड नेबरहुड ऑफ वन जो है वो होगा आपका one minus epsilon one plus epsilon, इसमें से हमें माइनस कर देना है वन को, ये हो गया आपका डिलीटेड नेबरहुड। और अगर मैं इसका एस के साथ इंटरसेक्शन कराऊं तो क्या मिलेगा, एम्प्टी मिलेगा कि नॉन एम्प्टी मिलेगा। देखिए यहाँ पे एस के मेंबर होंगे क्या, एस के मेंबर तो ये तो वन है, वन बाई टू है, वन बाई थ्री है, और बाकी मेंबर्स जो होंगे वो इस साइड कहीं ना कहीं होंगे, ठीक है। तो जब मैं इंटरसेक्शन कराऊंगा तो एम्प्टी ही ना मिलेगा, खाली ही ना मिलेगा, एम्प्टी मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि ये जो इंटरवल मैंने बनाया है इस तरह से बनाया है ना कि वो एस के साथ इंटरसेक्ट ही ना कर पाए, और इस सेट में वन तो है नहीं, क्योंकि ये डिलीटेड नेबरहुड लिया है मैंने, मतलब इस नेबरहुड में से वन हटा लिए हैं हम लोग, और वन हटा लिए हैं और उसके बाद अगर इस सेट का इंटरसेक्शन कराएंगे एस के साथ तो एम्प्टी मिलेगा। अगर डिलीटेड नेबरहुड नहीं लेते तो एम्प्टी इंटरसेक्शन नहीं मिलता, तब उस केस में नॉन एम्प्टी मिलता है, क्योंकि वन भी यहाँ पे था और यहाँ पे भी वन था। इसीलिए डिलीटेड नेबरहुड का कॉन्सेप्ट आता है कि इस वन को हटाना है नेबरहुड में से, उसके बाद एस के साथ इंटरसेक्शन कराना है। तो क्लियरली दिख रहा है एम्प्टी सेट आ रहा है और एम्प्टी आ जाता है इंटरसेक्शन कराने पे, तो वो नेबरहुड सॉरी वो limit point नहीं कहलाता। तो one is not, one is not limit point, one जो है वो limit point नहीं होगा, ठीक है, समझिएगा क्यों नहीं हुआ, क्योंकि मैंने वन का एक ऐसा नेबरहुड खोज लिया, वन का एक ऐसा नेबरहुड मिल गया जो सेट के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन दे रहा है, डिलीटेड नेबरहुड ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। लेकिन अगर वो limit point होता, अगर ये वन limit point होता तो इस वन के जितने भी नेबरहुड हैं उनका डिलीटेड नेबरहुड निकाल के अगर इसके साथ इंटरसेक्शन कराते तो वो नॉन एम्प्टी मिलता, ठीक है। लेकिन क्योंकि हमें तो वन का एक ऐसा डिलीटेड नेबरहुड मिल गया जो एस के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन दे रहा है, तो मतलब वन limit point नहीं है। सिमिलरली वन बाई टू भी नहीं होगा, similarly one by two is not limit point, proof नहीं कराऊंगा, ठीक है, मैं सीधे बता दे रहा हूँ, one by two is not limit point. देखिएगा वन बाई टू यहाँ पे ना मैं one by two minus epsilon करूँगा, one by two plus epsilon करूँगा, तो ये इंटरवल मुझे मिल जाएगा, ये नेबरहुड बन जाएगा। इस नेबरहुड में से वन बाई टू निकाल लूँगा मैं, ठीक है। epsilon इस तरह से चूज़ करूँगा कि ये यहीं तक ही फैल पाए, ठीक है, इंटरवल यहीं तक ही फैल पाए, बहुत ही छोटा ले लूँगा epsilon. अब ये जो इंटरवल है इसमें से अगर मैं वन बाई टू हटा लेता तो डिलीटेड नेबरहुड हो जाता, डिलीटेड नेबरहुड का अगर मैं इसके साथ इंटरसेक्शन कराता तो एम्प्टी ही मिलता ना, क्योंकि वन बाई टू तो हटा चुके हैं इस नेबरहुड में से, तो और कोई मेंबर्स तो एस के होंगे नहीं जो इस इंटरवल में लाई कर जाएँ, इसलिए एम्प्टी इंटरसेक्शन ही तो आएगा। तो वन बाई टू भी limit point नहीं होगा, वन बाई थ्री भी नहीं होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी उस तरह का एक नेबरहुड मिल जाएगा जो कि एस के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन दे दे। वन बाई फोर के लिए भी देखिए मिल गया एक नेबरहुड, वन बाई फाइव के लिए भी देखिए मिल जाएगा, उसी तरह वन बाई सिक्स के लिए मिल जाएगा, वन बाई सेवन के लिए भी मिल जाएगा। इस सेट के जितने भी मेंबर हैं उन सब के लिए एक ऐसा नेबरहुड मिल जाएगा जिसका डिलीटेड नेबरहुड एस के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन देगा, ठीक है। तो इसलिए बाकी पॉइंट्स इस सेट के जो हैं वो limit point नहीं बन पाएंगे, ठीक है। मैं लिखूंगा therefore, therefore S has, S has only one limit point, only one limit point. S के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही limit point है, ठीक है, और वो है ज़ीरो, ठीक है, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा ज़ीरो, ठीक, मतलब इस सेट के पास एक ही limit point है, वो है ज़ीरो। इस ऐसा इसलिए हो रहा है ना क्योंकि जो सेट के मेंबर्स हैं वो दूर दूर हैं, ठीक है, इसके पास limit point इसलिए नहीं मिल पा रहा है ज़ीरो के अलावा क्योंकि सेट के जो मेंबर्स हैं ना वो दूर दूर हैं। जनरली limit point वहाँ पे होता है ना जहाँ पे पॉइंट बहुत डेंस हो जाए। आगे चल के हम लोग एक थ्योरम भी पढ़ेंगे, ठीक, ठीक है। मतलब आप ही सोचिए ना, ज़ीरो क्यों limit point बन रहा है, आप विजुलाइज कर सकते हैं। देखिएगा बहुत ध्यान से देखिएगा क्यों ज़ीरो limit point बन रहा है। यहाँ पे वन था, यहाँ पे वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो कहीं होगा और ज़ीरो जो होगा वो सेट के अंदर नहीं होगा। सिमिलरली वन बाई थ्री जो है वो यहाँ पे कहीं आएगा, वन बाई फोर और ज़ीरो के पास पहुँच जाएगा, ठीक है, वन बाई फाइव और ज़ीरो के पास पहुँच जाएंगे, वन बाई सिक्स और ज़ीरो के पास पहुँच जाएंगे। जैसे जैसे हम लोग ये नीचे वाले नंबर्स बढ़ाते चले जाएंगे, हम ज़ीरो के इतने पास पहुँचते चले जाएंगे, ठीक है, कि अगर मैं कोई सा भी नेबरहुड ले लूँगा ज़ीरो का तो वो इंटरसेक्ट कर जाएगा इसके साथ, है ना, डिलीटेड नेबरहुड भी कर जाएगा। कहने का मतलब ये है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप ध्यान दें तो ज़ीरो के पास जो है, ज़ीरो के पास इस सेट के मेंबर्स जो हैं वो डेंस होते जा रहे हैं, उनकी डेंसिटी बढ़ती जा रही है। इस सेट के मेंबर्स की डेंसिटी ज़ीरो के पास बढ़ती जा रही है। ज़ीरो के पास इस सेट के बहुत सारे मेंबर्स हैं, ज़ीरो के आसपास, ज़ीरो के राइट हैंड साइड में इस सेट के बहुत सारे मेंबर्स आ जाएंगे, ठीक है, क्लियर है। तो इसलिए ज़ीरो जो है limit point बन जा रहा है। और ये one by two limit point क्यों नहीं बन पा रहा है, क्योंकि ये थोड़ा सा दूर है, उसी तरह वन बाई थ्री भी थोड़ा सा थोड़ा दूर रहेगा, वन बाई फोर भी दूर रहेगा। इसी तरह इस सेट के हर एक मेंबर में थोड़ी सी डिस्टेंस उनमें होगी, लेकिन ज़ीरो के साथ नहीं हो पाएगी, इसीलिए ज़ीरो limit point बन रहा है। तो कभी-कभी विजुअलाइज करके भी आप पता लगा सकते हैं कि limit point होगा कि नहीं होगा, लेकिन प्रूफ पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मैं ये मान सकता हूँ कि अभी आप प्रूफ देखेंगे कल भूल जाएंगे, सौ परसेंट सबके साथ होता है, प्रूफ भूल जाते हैं लोग, मेरे साथ भी होता था जब मैं पढ़ता था तो। लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे ना, आप यकीन मानिए जब जिस दिन आप इस चैप्टर का लास्ट, सॉरी इस सब्जेक्ट का लास्ट थ्योरम पढ़ रहे होंगे, तब तक आपके अंदर बहुत सारा कॉन्फिडेंस आ जाएगा epsilon और डेल्टा से रिलेटेड और प्रूफ से रिलेटेड। बस आपको हर एक वीडियो लाइन बाय लाइन देखना है, ठीक है। तो फ़िलहाल आज की वीडियो में हम लोगों ने बस एक ही एग्जांपल डिस्कस किया है कि इस सेट के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही limit point होगा, वो है ज़ीरो। कल के वीडियो में हम लोग एक एग्जांपल या कहें एक से ज़्यादा एग्जांपल देखेंगे, ठीक है। और आने वाले वीडियोज़ में ना हम लोग ऐसे ऐसे थ्योरम खोज निकालेंगे जिसके मदद से limit point निकालना बहुत आसान हो जाएगा। फ़िलहाल जो हम लोग डेफिनेशन यूज़ कर रहे हैं limit point निकालने के लिए, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसमें अप्लाई करने में, क्योंकि हमें एक ऐसा नेबरहुड खोजना पड़ रहा है जो एस के साथ एम्प्टी इंटरसेक्शन दे, तब जाके पता चल रहा है कि हाँ भाई ये तो अब limit point नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो हम लोग कुछ थ्योरम्स करेंगे अभी आई थिंक एक दो लेक्चर्स के बाद, उससे उनके मदद से ये प्रूफ करना ईजी हो जाएगा कि इस सेट के पास कौन से limit point हैं कौन से नहीं है। मतलब फिर आप कुछ सेकंड में बता ले जाएंगे कि इसके पास कौन कौन से limit point होंगे, अगर आप उन थ्योरम्स का इस्तेमाल करना सही से सीख जाएंगे तो।
ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। मैंने बस आज की वीडियो में एक ही एग्जांपल डिस्कस किया है limit point से रिलेटेड। कल मैं पाँच छः एग्जांपल्स और डिस्कस करूँगा, ठीक है, लेकिन इस वीडियो को कम से कम तीन से चार बार देख लीजिएगा, ठीक है, तभी आपको कल का वीडियो समझ में आएगा। और देखिएगा ज़रूर कल का वीडियो, लेक्चर नंबर फिफ्टीन ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें मैंने कई सारे एग्जाम्पल्स लिए होंगे ताकि आपको limit point अच्छे से निकालना आ जाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग limit point के और कई सारे एग्जाम्पल्स खोजेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।